हेलो दोस्तों, आज मैं आप सबके साथ पके हुए केले से बहुत अच्छी सी एक ब्रेकफास्ट की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। और इस ब्रेकफास्ट को आप किसी को भी खिलाओगे ना, उनको पता नहीं चलेगा कि ये केले से बनी है। तो यहाँ पे मैं आपको जो केला दिखा रही हूँ, ये एक्स्ट्रा पक गया है। और जनरली ऐसे केले किसी को पसंद नहीं आता है खाने के लिए, और ये ऐसे ही पड़े पड़े लास्ट में वेस्ट ही होता है। सबसे पहले इन केले का जो स्किन है वो निकाल देंगे। अब इन केले को एक मिक्सिंग जार में छोटे छोटे इस तरह से कट करके डाल देंगे। अब इसमें आधा कप मैदा ऐड कर लेंगे। आप इसके जगह पे आटा भी ले सकते हैं। और आधा कप ले लेंगे सूजी और इसमें एक कप डालेंगे दूध। अब इसमें मीठा ऐड करेंगे तो मीठा के लिए मैंने यहाँ पे चार चम्मच बूरा का यूज़ किया है। आप इसके जगह पे चीनी भी ऐड कर सकते हो। और अगर मीठा आपको ज़्यादा पसंद है तो फिर एक दो चम्मच चीनी यहाँ पे आप ज़्यादा भी ऐड कर सकते हो। और टेस्ट बैलेंस के लिए मैंने यहाँ पे दो चिटकी लिया है नमक। अब इसमें एक चम्मच वैनिला एसेंस ऐड कर लेंगे। इससे इसका जो टेस्ट और फ्लेवर बहुत बढ़ जाता है। आप इसके जगह पे आधा चम्मच इलायची का पाउडर भी ले सकते हैं अगर वैनिला एसेंस ना हो तो। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे और एक स्मूथ पेस्ट तैयार कर लेंगे। ये देखिए पूरा अच्छे से ग्राइंड कर लिया है हमने। अब इसमें चार चम्मच डालेंगे मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर डालने के बाद मिक्सी को एक दो बार चला लेंगे और जिसे ये बाकी बैटर के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। अब इस बैटर को एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसे ढक कर 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। 10 मिनट के बाद हमारा जो बैटर है वो अच्छे से सेट हो गया है। अब इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे। दो बड़े चम्मच मैंने यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स ऐड किया है इसमें और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप अपने, आपके पसंद के हिसाब से यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं और इन्हें हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इनका जो कंसिस्टेंसी है ना, फ्लोइंग कंसिस्टेंसी होना चाहिए। और इधर मैंने यहाँ पे एक पैन बिठा दिया है। पैन गर्म होने के बाद गैस को स्लो कर देंगे और इसमें तीन से चार ड्रॉप डालेंगे घी या तेल। मैं यहाँ पे घी यूज़ कर रही हूँ। और एक कॉटन कॉटन कपड़ा या फिर टिश्यू पेपर लेके इसको अच्छे से क्लीन कर लेंगे और फ्लेम को पूरा लो ही रखेंगे। अब इसमें एक करछी बैटर ऐड कर लेंगे और इसे हल्का सा इस तरह से फैला देंगे। गैस के फ्लेम को लो ही रखेंगे। लो फ्लेम में इस ब्रेकफास्ट को हम बनाएंगे। इसके ऊपर अभी आधा चम्मच घी स्प्रेड कर लेंगे। आप अगर तेल से बनाते होंगे तो तेल ऐड कर सकते हैं। और इसके ऊपर कुछ ड्राई फ्रूट्स को स्प्रिंकल कर लेंगे और इन्हें ढक लेंगे। फ्लेम को लो ही रखिएगा, लो फ्लेम में ही इसे हमें कुक करना है। अब इसको अलटते पलटते हुए हमें दोनों साइड अच्छे से कलर चेंज होने तक पकाना है। अब इसके ऊपर भी थोड़ा सा घी स्प्रेड कर लेंगे और इसे अभी पलटा देंगे।
और इसी तरह से अलटते पलटते हुए हमें दोनों साइड से अच्छे से कुक कर लेंगे। और ये हमारे पके हुए केले के ब्रेकफास्ट बन के तैयार है। अब इसी तरह से हम बाकी सारे ब्रेकफास्ट को बना के तैयार कर लेंगे। अब ये जो पैन है उसे अच्छे से क्लीन कर लेंगे। अब इस पैन में घी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, तो इसमें एक करछी बैटर ऐड कर लेंगे, इसे थोड़ा फैला देंगे। इसके ऊपर थोड़ा से घी और ड्राई फ्रूट्स को स्प्रिंकल कर देंगे। आप यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स अगर नहीं देना चाहते हैं तो भी चलेगा, ये ऐसे ही बहुत टेस्टी लगते हैं। और इसी तरह से मैंने यहाँ पे दूसरा पीठा को भी बना के तैयार कर लिया है। और इतने से ही बैटर में आपका 10 से 12 पीठा बन के तैयार हो जाएंगे। अब इस ब्रेकफास्ट को तोड़ के दिखाती हूँ। ये बहुत सॉफ्ट बनते हैं और टेस्टी बनते हैं। आप इन्हें गर्मा गर्म बनाइए और खाइए, बहुत टेस्टी लगेगा। आप इसी तरह से एक बार ये पके हुए केले से इस ब्रेकफास्ट को एक बार ज़रूर बनाइए। और आपको ये रेसिपी कैसी लगी मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो आज के लिए यहीं पे रहती हूँ, फिर मिलती हूँ और एक नई रेसिपी के साथ। Till then take care and bye bye.